Hey guys, welcome back to our channel Vighyanpur. This is Ajay Sharma and बच्चा पार्टी। देखिए आज हम स्टार्ट करने वाले हैं हमारा एक नया चैप्टर क्लास टेंथ NCERT का, and the name of the chapter is coordinate geometry, chapter number 7। So बच्चा बहुत ही इजी चैप्टर है ये, तो इस चैप्टर को अपने को बहुत ही ध्यान से करना है। ओके, सो coordinate geometry जो है वो आपने पहले भी कहीं पढ़ा होगा। हाँ, प्रीवियस क्लास में, क्लास नाइन्थ में, क्लास नाइन्थ के अंदर आपने coordinate geometry स्टार्ट किया था। सो, बच्चों जस्ट रिमेंबर कि वहाँ पे आपने क्या-क्या पढ़ा, याद आया कुछ? याद आया? वहाँ पर आपने क्या पढ़ा था कि किसी भी पॉइंट को मैं कैसे लोकेट करता हूँ, किसी भी पॉइंट को मैं कैसे लोकेट करता हूँ। ओके, जिस बच्चे को याद नहीं आया कोई दिक्कत नहीं है, मैं आपको रिवाइज करवाता हूँ। चलिए स्टार्ट करते हैं। सो, बच्चों मान लीजिए कि, मान लीजिए कि ये हमारा, यहाँ पर जो है मैंने कोई ऑब्जेक्ट रखा है, मान लीजिए यहाँ पर मैंने कोई ऐसे ऑब्जेक्ट रखा है। ओके, ठीक है। अब मुझे ये बताना है कि इस ऑब्जेक्ट का, इस ऑब्जेक्ट का पोजीशन क्या है या फिर इस ऑब्जेक्ट की लोकेशन क्या है। तो आप कैसे बताओगे कि देखिए सर इस ऑब्जेक्ट का जो लोकेशन है वो इस बोर्ड के इस एंड से तो ये इतना दूर है, एंड इस बोर्ड का जो नीचे वाला जो एंड है वहाँ से ये ऑब्जेक्ट जो है वो आपका इतना दूर है। ऐसे ही तो बताओगे। फॉर एग्जाम्पल मान लीजिए कि आपको जो है आपका जो रूम का जो फ्लोर है, फ्लोर के ऊपर लेट सपोज कोई ऑब्जेक्ट रखा हुआ है, तो उस ऑब्जेक्ट की अगर आपको लोकेशन बतानी है तो आप कैसे बताओगे कि वो ऑब्जेक्ट जो है वो हमारा इस वाली वॉल से इतना दूर है और इस वाली वॉल से हमारा वो इतना दूर है। ओके, ये हो गया हमारा प्रैक्टिकल लाइफ का एग्जाम्पल। सिमिलरली बच्चों हम ऐसे ही coordinate geometry में भी पॉइंट को लोकेट करते हैं। क्या करते हैं हम? पॉइंट को लोकेट करते हैं। ओके, नाउ इस ऑब्जेक्ट को बताने के लिए बच्चों आपको किसका रिक्वायरमेंट पड़ा, आपको किसका जरूरत पड़ा? आपको जो है वो दो रेफरेंस लाइन की जरूरत पड़ी ना, यस और नो? आपको जो है वो दो रेफरेंस लाइन की जरूरत पड़ी, एक तो इस बोर्ड का ये वाला एंड एंड दूसरा जो है वो इसका ये वाला end. Similarly in case of floor example, तो आपका एक तो ये वाला वॉल हो गया और दूसरा जो है वो इधर वाला वॉल हो गया। सो, आपको किसका रिक्वायरमेंट हो रहा है? आपको जो है वो दो रेफरेंस की नीड होती है, दो रेफरेंस का रिक्वायरमेंट होता है। ओके, और इन्हीं रेफरेंस लाइंस को बच्चों हम क्या बोलते हैं, रेफरेंस एक्सिस बोलते हैं। इन्हीं को हम क्या बोलते हैं, रेफरेंस एक्सिस बोलते हैं। ओके, अब बच्चों हम ऐसे ही किसी को रेफरेंस एक्सिस नहीं मान लेंगे। दोनों जो आपकी रेफरेंस एक्सिस है वो आपकी क्या होनी चाहिए, वो आपकी आपस में परपेंडिकुलर भी होनी चाहिए। They must be perpendicular to each other. भी जो आपने रेफरेंस माना है ना, जो आपने रेफरेंस लाइंस मानी है, वो एक दूसरे के आपस में क्या होनी चाहिए, परपेंडिकुलर होनी चाहिए। सो बच्चों we required two reference lines या फिर reference axis to locate any object in a plane. Okay, we require two reference axes, two perpendicular reference axes. Similarly in case of coordinate geometry बच्चों अपने को क्या होता है, दो रेफरेंस एक्सिस का जरूरत पड़ता है। और क्लास नाइन्थ में पढ़ा होगा कि हम उन रेफरेंस एक्सिस में एक तो जो है वो क्या मान लेते हैं, हॉरिजॉन्टल लाइन मानते हैं, एंड एक जो है बच्चों वो हम वर्टिकल लाइन मानते हैं। ओके, आप जो है बच्चों वो ऐसे भी मान सकते हो, कोई दिक्कत नहीं, इंक्लाइंड लाइंस भी मान सकते हो, but they must be perpendicular to each other. But for our simplicity we consider one reference axis as horizontal and another one as vertical. एक को हम हॉरिजॉन्टल मानते हैं और दूसरे को जो है बच्चों हम वर्टिकल मानते हैं, एंड आपस में क्या होंगे आपके, परपेंडिकुलर तो होंगे ही होंगे। ओके, फिर से बोल देता हूं, जरूरी नहीं है कि आप हमेशा हॉरिजॉन्टल मानो, दूसरे को आप वर्टिकल मानो, आप इंक्लाइंड भी मान सकते हैं, but in our study course हम लोग बच्चों एक को हॉरिजॉन्टल ही मानते हैं और एक को हम वर्टिकल ही मानते हैं फॉर आवर सिंप्लिसिटी। समझ गए? ओके, अब ये हमने क्या मान ली बच्चों, दो रेफरेंस एक्सिस मान ली जो आपस में क्या होती है, एक दूसरे के परपेंडिकुलर होती है। ओके, अब इन्हीं को बच्चों हमने बोल दिया कि जो आपका हॉरिजॉन्टल वाला एक्सिस है उसको हम बोलते हैं एक्स एक्सिस, एंड वर्टिकल वाले को बच्चों हम बोलते हैं वाई एक्सिस। हॉरिजॉन्टल वाले को हम एक्स एक्सिस बोलते हैं एंड वर्टिकल वाले को जो है बच्चों हम क्या बोलते हैं, वाई एक्सिस बोलते हैं। ओके, नाउ These two x axis and y axis को कंबाइन करके जो बच्चों हम टर्म यूज करते हैं, that term is coordinate axis. क्या बोलते हैं हम उनको? कोऑर्डिनेट एक्सिस, या फिर इसका दूसरा नाम होता है कार्टेशियन एक्सिस, कार्टेशियन एक्सिस। ओके, ये जो आपका x axis and Y axis है, इन्हीं को हम बोलते हैं कोऑर्डिनेट एक्सिस या फिर कार्टेशियन एक्सिस। ओके बच्चों, एंड ये जो प्लेन है, ये जो आपका प्लेन है उसको हम बोलते हैं कार्टेशियन प्लेन या फिर कोऑर्डिनेट प्लेन, कार्टेशियन प्लेन या फिर coordinate plane. Okay, Cartesian plane क्या हो जाएगा? वो प्लेन जिसके ऊपर, जिसके ऊपर मेरा पॉइंट है, वाई एक्सिस है एंड एक्स एक्सिस है। Okay, the plane on which coordinate axis and the points are lying is known as coordinate plane या फिर कार्टेशियन प्लेन। ओके, नाउ मान लीजिए मुझे इस पॉइंट को लोकेट करना था, तो मैं कैसे लोकेट करूंगा? भी इस पॉइंट का इस वाली वाई एक्सिस से कितना डिस्टेंस है, ये इतना डिस्टेंस है। ओके, जब भी मैं डिस्टेंस की बात करूंगा वो डिस्टेंस मेरा परपेंडिकुलर ही होगा। Okay, always keep that in mind. Okay, now इस पॉइंट का इस वाली एक्सिस से कितना डिस्टेंस है, ओके, ऐसे ही तो मैं इस पॉइंट को लोकेट कर पाऊंगा। ओके बच्चों, ध्यान से सुनिएगा। अब ये वाला जो डिस्टेंस है, that means the distance of the point from Y axis, इसको बच्चों हम बोलते हैं क्या? एक्स कोऑर्डिनेट। क्या बोलते हैं हम इसको? एक्स कोऑर्डिनेट। तो एक्स कोऑर्डिनेट क्या हो गया? X coordinate is the distance of the point, is the perpendicular distance of the point from y axis, perpendicular distance of the point from y axis. And बच्चा party, this is what? Perpendicular distance of the point from x axis को हम बोलते हैं वाई कोऑर्डिनेट। क्या बोलते हैं? वाई कोऑर्डिनेट, या फिर इसका दूसरा नाम होता है बच्चों ऑर्डिनेट। ओके, और इसका दूसरा नाम होता है एब्सिसा। यहां तक सबको समझ आ गया। What is this x coordinate? X coordinate is the distance of the point from y axis. और जब भी मैं डिस्टेंस की बात करूंगा वो हमेशा कैसी होगी? हमारी परपेंडिकुलर डिस्टेंस होगी। एंड वाई कोऑर्डिनेट और ordinate is the perpendicular distance of the point from the x axis. Okay बच्चा पार्टी, ओके नाउ ये वाला जो पॉइंट है इसको बच्चों हमेशा मैं इस फॉर्म में लिखूंगा कि पहले तो बच्चों हम यहाँ पर इसका एक्स कोऑर्डिनेट लिखते हैं, after that we write its y coordinate. Okay, सबसे पहले हम इसका एक्स कोऑर्डिनेट लिखते हैं, after that we write its y coordinate. Okay बच्चा, सो ये था हमारा क्लास नाइन्थ का थोड़ा सा बेसिक। फॉर एग्जाम्पल देखिए, अगर मैं लिखता हूँ टू कोमा थ्री, सो बच्चों now can you tell me कि इसका एक्स कोऑर्डिनेट क्या है? एक्स कोऑर्डिनेट मतलब जो पहले लिखा रहता है वो हमारा एक्स कोऑर्डिनेट होता है। Now what is its y coordinate? Y coordinate is 3। Now अगर मैं पूछता हूँ perpendicular distance of point from x axis, tell me x axis से परपेंडिकुलर डिस्टेंस क्या है, तो आप ऐसे याद रखो एक्स एक्सिस से मतलब कि वो हमसे वाई कोऑर्डिनेट पूछ रहा है। And what is the y coordinate? 3। Now अगर आपसे पूछता है वो perpendicular distance of the point from y axis पूछता है तो हम क्या बोल देंगे कि इसका मतलब है कि वो हमसे क्या पूछ रहा है, वो हमसे एक्स कोऑर्डिनेट पूछ रहा है। That means this will be 2 unit. Since ये डिस्टेंस है तो उसका कुछ यूनिट भी होगा। ओके, समझ गए बच्चों? तो ये था हमारा क्लास नाइन्थ का थोड़ा सा रिवीजन। ओके, चलिए कुछ और, हाँ अब आपको पता ही होगा, देखो वैसे ही बताने की नीड नहीं थी बिकॉज ये बहुत ही बेसिक सा है, सभी को ये पता होगा, बट कुछ बच्चों ने क्लास नाइन्थ पढ़ा भी नहीं है ड्यू टू लॉकडाउन वगैरह वगैरह, कोरोना वगैरह। दैट्स वाई सभी बच्चों को मैं एक साथ में लेके चल रहा हूँ। ओके, तो मैंने जो आपका नाइन्थ का जो भी इम्पोर्टेंट चीज़ें थी वो मैंने आपको थोड़ा सा बता दिया। चलिए नाउ अब ये होता है कि बच्चों देखो, जो हमारे कोऑर्डिनेट सिस्टम होता है, जो हमारा कोऑर्डिनेट सिस्टम है, है ना, कोऑर्डिनेट सिस्टम या फिर कार्टेशियन सिस्टम का मतलब क्या होता है, X axis and Y axis. Okay, तो ये हमारा एक्स एक्सिस और ये हमारा क्या हो जाएगा, वाई एक्सिस हो जाएगा। तो ये प्लेन को जो है बच्चों वो चार पार्ट्स में डिवाइड कर देता है। ये प्लेन को जो है वो चार पार्ट्स में डिवाइड करता है। ओके, फोर पार्ट्स में डिवाइड कर रहा है ना, तो इसको हम बोलते हैं क्वाड्रेंट। ओके बच्चों, नाउ फर्स्ट वाला जो क्वाड्रेंट होता है उसमें दोनों वैल्यूज पॉजिटिव होगी, because here we take positive values like this. यहाँ पर हम पॉजिटिव लेते हैं ऐसे, और यहाँ पर इस साइड हम नेगेटिव लेते हैं, और यहाँ भी जो है वो हम ऐसे नेगेटिव लेते हैं। तो बच्चों यहाँ पर फर्स्ट क्वाड्रेंट के अंदर दोनों पॉजिटिव हो जाएंगे। सेकंड क्वाड्रेंट में देखो, सेकंड क्वाड्रेंट में ये आपका क्या है, नेगेटिव और ये जो है वो आपका क्या है बच्चों, पॉजिटिव। ओके, ना यहाँ पर दोनों ही नेगेटिव और यहाँ पर ये पॉजिटिव और ये नेगेटिव। ओके, यस, चलिए नाउ अब हम बात करते हैं हमारे क्लास टेंथ की। सो बच्चों coordinate geometry, coordinate geometry, हाँ, um, कोऑर्डिनेट्स ऑफ एनी पॉइंट, इसका क्या मतलब है? कोऑर्डिनेट्स ऑफ एनी पॉइंट, किसी भी पॉइंट्स के कोऑर्डिनेट का क्या मतलब है कि बच्चों आपको उसका एक्स कोऑर्डिनेट लिखना है, कोमा आपको उसका वाई कोऑर्डिनेट लिखना है, ठीक है। This is the meaning of coordinate of any point. Okay बच्चों, नाउ बात करते हैं हम coordinate geometry की। सो बच्चों coordinate geometry का ही एक दूसरा नाम भी होता है हमारा कार्टेशियन ज्योमेट्री। इसी का ही एक दूसरा नाम होता है कार्टेशियन ज्योमेट्री। ओके, तो बच्चों coordinate geometry या फिर कार्टेशियन ज्योमेट्री के हम लोग अंदर क्या पढ़ते हैं, हम लोग जो यहाँ पे ज्योमेट्री पढ़ते हैं based on the coordinates, based on the coordinates, based on the coordinates. For example देखो हम यहाँ पर क्या करने वाले हैं कि बच्चों अगर आपके पास कोई दो पॉइंट्स है like first and second point, तो इनके बीच का डिस्टेंस क्या होगा, या फिर इन दोनों पॉइंट्स के बीच में एक पॉइंट और है मान लीजिए कोई, तो ये वाला जो पॉइंट है वो इस लाइन सेगमेंट को किस रेशियो में डिवाइड कर रहा है। सेकंड टॉपिक हमारा ये आने वाला है। थर्ड टॉपिक हमारा होगा कि how will we find area of a triangle using this coordinate geometry. Okay बच्चों, तो this is all about we will study. तो चलिए बात करते हैं हमारे फर्स्ट टॉपिक की जो इस चैप्टर पर बेस्ड है। First chapter, first chapter, first topic की बात कर लेते हैं, वो है हमारा क्या, distance formula. First topic of this chapter is distance formula. Distance formula. Okay, so बच्चों हम इसका फॉर्मूला पढ़ेंगे और साथ ही साथ जो है वो हम इसका क्या करेंगे, साथ ही साथ जो है वो हम इसका प्रूफ भी देखेंगे कि ये फॉर्मूला जो है वो हमारा कैसे आया। ओके, हाँ, before that I forgot to tell you one thing कि देखिए बच्चों अगर कोई पॉइंट्स आपका एक्स एक्सिस के ऊपर है तो वो जो है वो आपका इस फॉर्म का होगा, एंड अगर आपका कोई पॉइंट वाई एक्सिस के ऊपर है तो वो आपका इस फॉर्म का होगा। ओके, चलिए ना, what is distance formula, when will we use this formula, okay, और ये फॉर्मूला हमारा कैसे बना है। सो, बच्चों distance formula जो होता है, we use distance formula to find distance between any two coordinate points, between any two points whose coordinates are given. Okay, for example कि एक पॉइंट तो आपका ये है और दूसरा पॉइंट आपका ये है। ओके, नाउ इन दोनों पॉइंट्स के आपको कोऑर्डिनेट भी दे रखे हैं, like x one comma y one और इसके कोऑर्डिनेट मान लीजिए x two comma y two. Okay बच्चों, सो फिर इनके बीच का जो डिस्टेंस है, ये वाला यहां से लेके यहां तक जो डिस्टेंस है वो हमारा क्या होगा। ओके, तो अगर आपसे distance between any two points पूछता है तो we will apply this formula, distance formula. Okay, so distance formula is used to find, is used to find distance between, is used to find distance between any two points, distance between any two points whose coordinates are given, whose coordinates are given, जिनके कोऑर्डिनेट जो हैं वो अपने को दे रखे हैं। ओके बच्चों, नाउ मान लीजिए एक जो है हमारा पॉइंट ए, ये हमारा पॉइंट बी है। The coordinates of A are x1 comma y1 and the coordinates of B are x2 comma y2. Then बच्चों the distance AB, distance AB जो है वो हमारा क्या हो जाएगा, this is root over, this is root over, root over difference of x coordinate का square, difference of x coordinate का square plus difference of y coordinate का स्क्वायर। ओके, तो यही है बच्चों हमारा distance formula. इसको आप याद कर लो, हम इसका प्रूफ भी देखेंगे। क्या है कि डिफरेंस ऑफ एक्स कोऑर्डिनेट, मतलब जो भी आपके एक्स कोऑर्डिनेट्स हैं उनके बीच का अपने को डिफरेंस फाइंड करना है, उसका square plus difference of y coordinate का स्क्वायर, एंड पूरे के ऊपर क्या लग जाएगा हमारा अंडर रूट, स्क्वायर रूट लग जाएगा। ओके बच्चों, ना डिफरेंस का मतलब क्या होता है? डिफरेंस का मतलब ये है कि चाहे तो आप x two minus x one करें या फिर x one minus x two करें, डिफरेंस का मतलब यही होता है। डिफरेंस मीन्स X two minus x one या फिर आप कर सकते हैं x one minus x two. So बच्चों इसका जो है फॉर्मूला क्या बन जाएगा, root of x two minus x one का square plus y two minus y one का स्क्वायर। छाप लो, रट लो, याद कर लो, रट लो इसको। यही है हमारा इस चैप्टर में एक फॉर्मूला कि A B distance is root over x two minus x one का square plus y two minus y one का स्क्वायर। ओके बच्चा पार्टी ना, अगर आप चाहो तो इसको आप ऐसे भी याद कर सकते हो, कोई दिक्कत नहीं है। X one minus x two का square plus y one minus y two का स्क्वायर, जो आपको अच्छा लगे आप जो है वो इस फॉर्मूले को यूज कर सकते हो। Okay guys, so this is the formula to find the distance between any two points. कर लिया नोट, छाप लो। ओके देखिएगा, अब हम एक क्वेश्चन की बात करते हैं कि हम एक क्वेश्चन क्वेश्चन के अंदर कैसे इसको अप्लाई करेंगे। ओके, किसी क्वेश्चन में हम इसको कैसे अप्लाई करेंगे। सो बच्चों देखिएगा, मान लीजिए कि अपने पास कोई एक पॉइंट है minus two comma four and दूसरा पॉइंट है आपके पास three comma minus six. Okay ना अपने को इन दोनों के बीच का डिस्टेंस फाइंड करना है। तो फॉर्मूला क्या होता है मेरा, root of x two minus x one. So बच्चों देखो, चाहो तो आप इसको एक्स वन बोल दो या फिर आप इसको एक्स टू भी बोल सकते हो, चाहे आप इसको वाई, ओके, चाहे तो आप इसको एक्स वन बोल दो या फिर आप इसको भी एक्स टू बोल सकते हो, ठीक है ना। आप किसी को भी एक्स वन एक्स टू बोल सकते हो, किसी को भी आप वाई वन वाई टू बोल सकते हो। ओके, करना क्या है अपने को, जो डिफरेंस का स्क्वायर करना है। ओके बच्चों, सो हमारा फॉर्मूला क्या था कि x two minus x one का square plus y two minus y one का स्क्वायर, ये हमारा फॉर्मूला था। So root over x two is how much, मैं इसको एक्स टू बोल देता हूँ तो ये क्या हो जाएगा मेरा थ्री, थ्री माइनस ऑफ, ध्यान से एक्स वन का वैल्यू क्या है माइनस टू का स्क्वायर ऐसे, plus y two is how much, minus का सिक्स है बच्चों, माइनस का six minus y one is four and इसका square. Okay, so this will be how much, three minus minus ये मेरा प्लस का two square plus minus six minus four, this will be how much, minus ten का स्क्वायर, ये बन जाएगा। नाउ थ्री प्लस टू फाइव का स्क्वायर ट्वेंटी फाइव plus minus 10 का square is 100, so we will get root of 125 and that is equal to बच्चा पार्टी 5 root 5 unit. Okay, now don't forget to write unit at the end. आपको यूनिट लिखना ही लिखना है because we are finding distance and distance has some unit, either meter or centimeter, so we will write unit. Okay, so this is how we use this distance formula. सबको यहाँ तो एकदम अच्छे से समझ आ गया होगा। अब बच्चों जो है वो हम इसके प्रूफ की बात करेंगे, ये वाला जो फॉर्मूला जो है वो हमारा कहाँ से आया है। Okay, so let's see. Okay, now I am going with general derivation. देखिएगा कि बच्चों एक पॉइंट है हमारा यहाँ पर x one comma y one जिसके कोऑर्डिनेट्स हैं, एंड सेकंड पॉइंट है हमारा x two comma y two. Okay, हमें इन दोनों पॉइंट्स के बीच का डिस्टेंस फाइंड करना है। सो बच्चों बीच का डिस्टेंस फाइंड करना, दैट मीन्स हमें ये ए बी फाइंड करना है। तो कैसे फाइंड करेंगे देखिएगा ध्यान से। सो बच्चों ये जो मेरा पॉइंट ए है, ये जो पॉइंट मेरा ए है, इसका एक्स वन, एक्स वन का मतलब क्या हो जाएगा? एक्स वन का मतलब क्या है? एक्स वन का मतलब ये है कि जो बच्चों हमारा पॉइंट ए है ना, वो वाई एक्सिस से कितना डिस्टेंस दूर है, वो हमारा वाई एक्सिस से जो है वो एक्स वन डिस्टेंस दूर है। समझे ये बात भी, अगर ये मेरा पॉइंट ए है x one comma y one, so बच्चों इसका मतलब क्या है कि यहाँ से ये एक्स वन डिस्टेंस दूर है वाई एक्सिस से, और ये जो है वो मेरा वाई वन डिस्टेंस दूर है एक्स एक्सिस से। सो एक्स वन हमारा ये हो जाएगा ना। एंड बच्चा पार्टी, एंड बच्चों ये जो है ये वाला डिस्टेंस, ये डिस्टेंस हमारा क्या हो जाएगा, वाई वन हो जाएगा। ये बात समझे सभी। This distance will be x one and this distance will be y one. Okay, similarly बच्चों जो हमारा पॉइंट बी है, पॉइंट बी, तो पॉइंट बी के एक्स टू का मतलब क्या हो जाएगा कि ये वाली जो डिस्टेंस है, ये वाली जो आपकी डिस्टेंस है वो कितनी हो जाएगी, एक्स टू हो जाएगी। एंड बच्चा पार्टी ये वाली जो आपकी डिस्टेंस है, this distance will be y. Is that clear to everyone? ये वाली जो डिस्टेंस है वो हमारी क्या हो जाएगी, वाई टू हो जाएगी। ओके बच्चों, नाउ ये अगर एक्स वन, तो बच्चों ये भी क्या होगा हमारा, एक्स वन ही होगा। So this is going to be x1. Okay, now ये अगर x2 है तो ये भी क्या हो जाएगा हमारा x2 हो जाएगा। This is x2. Okay बच्चों, now this is y1 and the entire is y2. Okay, so this is y1 and बच्चों ये कंप्लीट क्या है हमारा y2 है, कंप्लीट जो है वो हमारा y2 है। ओके, नाउ देखिएगा ये यहाँ से यहाँ तक x2 डिस्टेंस है, ये मेरा x1 है। सो बच्चों ये वाली डिस्टेंस क्या हो जाएगी हमारी x2 माइनस x1 हो जाएगी ना, x2 माइनस x1 हो जाएगी। सिमिलरली ये कंप्लीट हमारा y2 है, ये हमारा y1 है। सो बच्चों ये वाली डिस्टेंस हमारी क्या हो जाएगी y2 माइनस y1 हो जाएगी ना। ये बात समझे सभी? Okay, now if this is x2 minus x1, so बच्चों ये भी क्या हो जाएगी x2 माइनस x1 हो जाएगी एंड ये वाली भी क्या हो जाएगी हमारी y2 माइनस y1 हो जाएगी। ओके, इसको बोल दीजिए पॉइंट सी। ओके बच्चा पार्टी समझे, यहाँ तक कोई दिक्कत नहीं होनी चाहिए। हम्म, चलिए, सो अब देखिएगा, अब जो ट्रायंगल अपने को एबीसी दिख रहा है वहां पर ये 90 डिग्री का है। सो बच्चों टेल मी यहाँ से एसी का वैल्यू क्या है, एसी का वैल्यू क्या है हमारा x2 माइनस x1 है ना, एंड बीसी का वैल्यू क्या है, बीसी का वैल्यू है यहाँ पर y2 माइनस y1 और अपने को फाइंड करना है एबी का वैल्यू। तो क्या मैं एबी का वैल्यू फाइंड कर सकता हूँ, क्या यूज करूँगा, I will use Pythagoras theorem. And वो क्या होता है कि हाइपोटेनस का स्क्वायर मतलब ए बी का स्क्वायर इक्वल्स टू क्या हो जाएगा, बेस का स्क्वायर मतलब ए सी का स्क्वायर प्लस बी सी का स्क्वायर, यही तो होगा ना। व्हाट इज ए सी, मतलब ये वाला क्या है अपना x2 माइनस x1, सो इसका square plus B C is how much y2 minus y1, तो y2 माइनस y1 का स्क्वायर। तो ये हो गया बच्चों ए बी का square. Okay, now A B will be equal to what, root हो जाएगा इसका x2 माइनस x1 का square plus y2 माइनस y1 का स्क्वायर। ओके, तो बच्चों यही तो अपने को प्रूव करना था। This is the formula for finding a distance between any two points whose coordinates are given. Okay, समझ गए? यस।
सो बच्चों ये हमारा फॉर्मूला प्रूफ था। Okay, now you will remember this formula. केवल जो है वो आप इस फॉर्मूला को याद कर लोगे। अब x two minus x one का square plus y two minus y one का स्क्वायर एंड पूरे का रूट, एंड पूरे का रूट। ओके बच्चों, यस, और ये हमने इसका प्रूफ भी आपको बता दिया। चलिए अब हम आगे क्वेश्चंस करते हैं। Now example number one, before that बच्चों देखिए कि अगर आपसे पूछता है वो कि distance of any point, distance of any point from origin, तो ये क्या हो जाएगा। देखो बच्चों, any point x comma y, okay देखिएगा, सो ओरिजिन क्या होता है मेरा जीरो कोमा जीरो एंड बच्चों एक पॉइंट अपने को दे रखा है एक्स कोमा वाई, तो इनके बीच का जो डिस्टेंस है वो क्या हो जाएगा। देखो एक्स माइनस जीरो का whole square plus y minus zero का whole square, so distance will be x square plus y square का रूट। ओके, तो ये आपका डायरेक्ट फॉर्मूला आ जाता है to find distance of any point from the origin. So this is root over x square plus x square plus y square. Okay, तो इसको नोट कर लें। चलिए अब हम एग्जाम्पल नंबर फर्स्ट में आते हैं। सो एग्जाम्पल नंबर वन है हमारा कि do the points three comma two minus two comma three and two comma three form a triangle, if so name that triangle. Okay, so बच्चों तीन पॉइंट्स हैं, कौन कौन से, three comma two, minus two comma minus three, okay, and तीसरा पॉइंट है हमारा two comma three. Okay, now we have to check whether ये तीनों जो आपके पॉइंट्स हैं बच्चों वो एक ट्रायंगल बना रहे हैं या फिर नहीं बना रहे। ओके, तो देखिएगा मैं क्या मान लेता हूँ कि लेट P जो है उसको मैंने मान लिया थ्री कोमा टू, Q को हमने मान लिया minus two comma minus three and R को बच्चों हमने मान लिया two comma three. Okay, now सोचिए जरा कैसे डिसाइड करते हैं कि बच्चों कोई हमारा ट्रायंगल है या नहीं है। How we decide whether triangle बनाएगा या नहीं बनाएगा, है ना। सो, आपने पढ़ा होगा क्लास नाइन्थ के अंदर कि if sum of two sides is greater than third side, अगर दो साइड का सम बच्चों तीसरी साइड के ज़्यादा हो तो हम क्या बोलते हैं, वो ट्राइंगल हमारा बनाता है। फॉर एग्जाम्पल मान लीजिए अपने पास ये तीन साइड्स ऐसे हैं, okay, these are the three sides and the question is asking whether to prove, to show that, to check whether these three sides will make a triangle और नॉट। सो बच्चों ट्राइंगल कब बनाएगा, जब दो साइड का सम मतलब ए प्लस बी मेरा तीसरी साइड से ज़्यादा हो, ऐसे ही ए प्लस सी मेरा तीसरी साइड से ज़्यादा हो, एंड बच्चों ए बी प्लस सी भी जो है वो मेरा तीसरी साइड से ज़्यादा हो। Okay, so when sum of two sides is greater than the third side then these three sides form a triangle. Okay बच्चों, तो देखिए, सो अपने को क्या फाइंड करना पड़ेगा, अपने को जो है वो तीनों साइड्स फाइंड करना पड़ेगा। दैट मीन्स बच्चों मुझे यहाँ पर डिस्टेंस फाइंड करना पड़ेगा। देखो मान लो ये मेरा पॉइंट P है, ये मेरा पॉइंट Q है और ये मेरा पॉइंट R है। सो चेक करने के लिए अपने को ये वाला साइड फाइंड करना पड़ेगा। दैट मीन्स मुझे इस PQ डिस्टेंस फाइंड करनी पड़ेगी, पी आर डिस्टेंस फाइंड करनी पड़ेगी एंड बच्चों मुझे क्यू आर डिस्टेंस फाइंड करनी पड़ेगी। ओके, तो जब मेरे पास डिस्टेंस आएगा after that I will check कि दो साइड्स का सम मेरा तीसरी साइड से बड़ा है या नहीं है। ओके, चलिए स्टार्ट करते हैं। Let's find P Q. Okay बच्चों, let's find P Q. So P Q will be what, formula क्या होता है हमारा, x two minus x one का square plus y two minus y one का स्क्वायर। ओके, नाउ बच्चों you can take either this x one और दिस एक्स वन, आप किसी को भी ले सकते हैं। ओके, चलिए, सो हम क्या करते हैं, चलो हम जो है वो इसको ले लेते हैं, इसको हम एक्स टू मान लेते हैं, इसको जो है वो हम एक्स वन मान लेते हैं। सो बच्चा पार्टी माइनस टू माइनस थ्री का whole square plus y two is minus three minus two, minus three minus two का whole square. So this will be how much, minus two minus three minus five, minus five का square twenty five plus minus three minus two again minus five and minus five का square twenty five. So this is root over fifty. Okay, root over fifty. और जब मैं इसको अप्रोक्स वैल्यू निकालूं तो सेवन सेवन जा हमारा फोर्टी नाइन होता है, सेवन सेवन जा is forty nine. Okay, so this will be something like seven point zero seven unit. Okay, ये अप्रोक्स।
Okay बच्चों, ऐसे ही हम फाइंड कर लेंगे हमारा distance P R. So P R will be how much. देखो इन दोनों के बीच का डिस्टेंस फाइंड करना है, तो मान लिया मैंने x को x2 मान लिया, तो बच्चों क्या बनेगा ये टू माइनस थ्री का whole square, two minus three का whole square plus y two minus y one का होल स्क्वायर, मतलब थ्री माइनस टू का whole square. So two minus three is minus one, minus one का स्क्वायर जो है वन होता है, plus three minus two one, one का स्क्वायर जो है वो root two, and root two is one point four one unit. Okay, now ऐसे ही हम फाइंड कर लेंगे Q R, that means distance between point Q and R. Okay बच्चों, जब हम तीनों पॉइंट्स के बीच का डिस्टेंस फाइंड करेंगे तभी तो हम डिसाइड कर पाएंगे ना। So we will find this P Q, P R and Q R, हम तीनों साइड फाइंड कर लेंगे। ओके, चलिए अब क्यू आर फाइंड करते हैं। ओके, तो चलिए मैं इसको मान लेता हूँ, तो देखो मैं क्या लिख लेता हूँ, माइनस टू माइनस टू का whole square. Again I will tell you बच्चों, देखो आप फिर से देखो कि इसको भी आप मान सकते हो, टू माइनस माइनस टू का होल स्क्वायर भी लिख सकते हो, plus three minus minus three का होल स्क्वायर भी लिख सकते हो। तो आप पे ऊपर डिपेंड करता है कि आप किसको एक्स वन मान रहे हैं, आप किसको एक्स टू मान रहे हैं। ओके, चलिए आंसर आपका हर बार सेम ही आएगा। नाउ बच्चों माइनस थ्री माइनस थ्री का whole square, so this will be minus two minus two मतलब माइनस फोर एंड माइनस फोर का square is sixteen plus minus three minus three is minus six and minus six का square is thirty six. So this is root over fifty two and root का फिफ्टी टू का जो वैल्यू है बच्चों वो अप्रोक्सीमेटली हमारा सेवन पॉइंट टू यूनिट मान लीजिएगा। ओके, तो बच्चों हमने जो है वो तीनों डिस्टेंसेस फाइंड कर लिया। Okay, so that is seven point two unit. Okay बच्चों, नाउ देखिएगा, तो ये जो आपका तीनों जो साइड्स आया है, तीनों जो आपकी डिस्टेंसेज आया है, तो बच्चों अगर मैं किन्हीं दो डिस्टेंसेस को ऐड करता हूँ तो बच्चों वो जो है वो आपका तीसरे से बड़ा हो रहा है। चाहे आप इन दोनों को ऐड करो तो वो आपका तीसरे से बड़ा हो रहा है, चाहे आप इन दोनों को ऐड करो तो वो भी आपका तीसरे से बड़ा हो रहा है। Okay, so here we can see कि the sum of two distances is greater than the third.
ओके, सो क्या लिखेंगे हम कि here sum of two distances is greater than the third one, is greater than, is greater than the third distance. Okay, therefore, therefore PQR form a triangle. ये तीनों जो हैं वो हमारा क्या बनाएंगे, ट्राइंगल बनाएंगे, form a triangle. Okay, now किस टाइप का ट्राइंगल है वो भी देखिए जरा, किस टाइप का ट्राइंगल है। सो बच्चों we have how many types of triangle, equilateral triangle, isosceles triangle या फिर राइट ट्राइंगल। ओके, सो देखिएगा यहाँ पर कि पी क्यू का जो वैल्यू है वो रूट फिफ्टी आ रहा है एंड पी आर का जो वैल्यू है वो रूट टू आ रहा है। सो बच्चों अगर मैं पी क्यू का स्क्वायर करूं, है ना, अगर मैं पी क्यू का स्क्वायर करूं बच्चों तो वो कितना हो बनेगा, फिफ्टी बनेगा। ओके, ऐसे ही अगर मैं पी आर का स्क्वायर करता हूं तो वो कितना बनेगा अपना, टू यूनिट बनेगा। एंड बच्चों अगर मैं क्यू आर का स्क्वायर करता हूं, क्यू आर का स्क्वायर करता हूं तो वो हमारा कितना बन रहा है, फिफ्टी टू बन रहा है। सो क्लियरली आपको यहाँ पे दिख रहा है, क्या दिख रहा है कि, कि square of one distance is equal to sum of squares of other two distance, that is Q R का जो स्क्वायर है बच्चों वहाँ पर इक्वल है P Q square plus P R के स्क्वायर के। Therefore according to converse of Pythagoras theorem, converse होता है ना पाइथागोरस थ्योरम का, कि if square of one side is equal to the sum of a square of another two other two sides, then that is a right triangle. So बच्चों ये पी क्यू आर हमारा क्या बन जाएगा, according to converse of Pythagoras theorem P Q R is a right triangle, is a right triangle. Okay, since बच्चों ये हमारा पहला क्वेश्चन था, पहला एग्जाम्पल था इस पर बेस्ड, तो मैंने इसको बहुत ही डिटेल में आपको एक्सप्लेन किया है। ओके, आगे हम थोड़ा फास्ट करेंगे।
Okay, now so that the points 1 comma 7, 4 comma 2, minus 1 comma minus 1 and minus 4 comma 4 are the vertices of a square. Are the vertices of a square. ये जो है वो अपने को शो करना है। सो, बच्चों देखो हम क्या करेंगे कि हम मान सबसे पहले हम लोग ये अज्यूम कर लेंगे लेट वन कॉमा सेवन जो है वो उसको मैंने ए बोल दिया एंड बी जो है वो उस, मैंने फोर कॉमा टू, सी को मैंने minus one comma minus one and इसको जो है बच्चों वो हमने डी बोल दिया minus four comma four. Okay, now अपने को क्या बताना है कि ये जो चारों जो आपके पॉइंट्स हैं वो स्क्वायर के वर्टिसेज हैं। तो बच्चों यहाँ पे हम यूज करेंगे property of square. So what is the property of square? Square की प्रॉपर्टी क्या होती है? स्क्वायर के अंदर क्या होता है बच्चों कि चारों की चारों साइड्स क्या होती हैं आपकी इक्वल होती है। तो चारों साइड्स क्या बनेगी हमारी, A B, B C, C D A and A D बनेगी। आफ्टर दैट जो इसके डायगोनल्स भी होते हैं बच्चों वो भी क्या होते हैं, इक्वल होते हैं। ओके, सो अगर A B, B C, C D and A D चारों साइड्स हमारी इक्वल हो जाए एंड साथ में इसके डायगोनल्स भी इक्वल हो जाए तो this quadrilateral A B C D will be a square. This quadrilateral A B C D will be a square. Okay, so बच्चों अपने को अब क्या फाइंड करना है, अपने को जो है वो अब इन सभी डिस्टेंसेस को फाइंड करना है। ओके, चलिए स्टार्ट करते हैं। सो बच्चों हम फाइंड कर रहे हैं A B. Okay, so A B देखो क्या हो जाएगा, x two minus x one का स्क्वायर मतलब फोर माइनस वन का स्क्वायर प्लस टू माइनस सेवन का square. Okay, so this will be how much, two four minus one का स्क्वायर मतलब थ्री, थ्री का square nine plus two minus seven minus five, minus five का स्क्वायर ट्वेंटी फाइव। सो बच्चों this is root of thirty four, root thirty four. Okay, now let's find B C. अब हम फाइंड कर लेते हैं बी सी। सो बी सी क्या बनेगा बच्चों, देखो माइनस वन माइनस फोर का square plus minus one minus two का square minus one minus two का square. So minus one minus four is minus five, minus five का square is again twenty five and minus one minus two is minus three and minus three का स्क्वायर इज नाइन। सो बच्चों again we will get root thirty four. Okay, now we will find C D. अब जो है वो हम सी डी फाइंड कर लेंगे। Okay, so this will be how much, minus four एक साइन बीच में माइनस होता है और यहाँ पर क्या है माइनस वन, तो ये ऐसे बनेगा, इसका स्क्वायर प्लस फोर माइनस ऑफ यहाँ पर बच्चों एक माइनस वन है। Okay, so this will be how much, four minus four and ये माइनस माइनस ये हमारा क्या हो जाएगा, प्लस का हो जाएगा। Okay, that means minus four plus one का स्क्वायर प्लस बच्चों ये क्या बनेगा, फोर माइनस माइनस मेरा प्लस का वन, सो फोर प्लस वन का square. So this will be how much, minus four plus one is minus three and minus three का स्क्वायर इज नाइन, प्लस बच्चा पार्टी फाइव का स्क्वायर जो है वो ट्वेंटी फाइव हो जाएगा। So this will be root of thirty four. Okay, similarly I will find A D also, ऐसे ही मैं ए डी भी फाइंड कर लूँगा। सो ए डी मतलब माइनस फोर माइनस वन का स्क्वायर माइनस फोर माइनस वन का स्क्वायर प्लस में फोर माइनस सेवन का स्क्वायर। सो बच्चों ये भी अपना रूट थर्टी फोर ही आ जाएगा, ये भी जो है वो अपना रूट थर्टी फोर ही आ जाएगा। ओके, चलिए नेक्स्ट, क्या इतने से ही है ना, यहाँ पर क्या हुआ कि जो हमारा ए बी है वो इक्वल है बी सी के, इक्वल है मेरा सी डी के, इक्वल है मेरा ए डी के। ओके, तो क्या बच्चों इसको देख के मैं ये बता सकता हूँ कि ये मेरा स्क्वायर हो जाएगा? नहीं, अभी बच्चों इस कंडीशन से ये आपका स्क्वायर भी बन सकता है और ये आपका रोम्बस भी बन सकता है। Okay, so it can either be rhombus और square, it can either be rhombus और स्क्वायर। ये आपका रोम्बस भी बन सकता है और ये आपका स्क्वायर भी बन सकता है। तो बच्चों अब क्या करना पड़ेगा, अब जो है वो मुझे ए सी एंड बी डी भी फाइंड करना पड़ेगा। So let's find A C. A C is how much? A C is minus one minus one का square plus minus one and here it is minus seven का square. So this will be how much, देखिएगा minus one minus two minus two का स्क्वायर जो अपना फोर हो गया, फोर प्लस माइनस एट का स्क्वायर माइनस एट का स्क्वायर माइनस माइनस एट का square is sixty four. Okay, sixty four plus four root of sixty eight हो जाएगा। ओके, ऐसे ही बच्चों हम क्या फाइंड कर लेंगे फिर दूसरा diagonal that is B D. Okay, ऐसे ही हम दूसरा डायगोनल बी डी भी फाइंड कर लेंगे।
सो बी क्या है हमारा फोर कॉमा, बी पॉइंट क्या है हमारा फोर कॉमा टू। ओके, नाउ क्या बनेगा देखो बच्चों, माइनस फोर माइनस फोर का स्क्वायर प्लस फोर माइनस टू का स्क्वायर, फोर माइनस टू का square. So this will be how much, minus four minus four minus eight का square sixty four and four minus two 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 का square four, so again this is sixty eight. Okay बच्चों, so what we are noticing here, हमें क्या मिल रहा है कि बच्चों डायगोनल्स क्या है, इक्वल है। Okay, so if all the four sides are equal and the diagonals are also equal, then that quadrilateral is a square. Okay बच्चों, so last में क्या लिख देंगे हम कि here all the four sides are equal, here all the four sides are equal and also diagonals are equal and also diagonals are equal, therefore it is a rhombus, there sorry therefore it is a square, therefore it is a square. Okay, so बच्चों आपको जो है वो क्या याद रखना पड़ेगा, आपको जो है वो प्रॉपर्टीज ध्यान में रहनी चाहिए। इनकी जो प्रॉपर्टीज है, इनकी जो प्रॉपर्टीज है, रेक्टेंगल की प्रॉपर्टीज, स्क्वायर की प्रॉपर्टीज, रोम्बस की प्रॉपर्टीज, ट्रायंगल की प्रॉपर्टीज, इन सबको जो है वो आपको याद रखना पड़ेगा, बिकॉज तभी तो आप डिसाइड कर पाएंगे कि वो आपका स्क्वायर है कि रोम्बस है कि नहीं है। ओके, सो ये था हमारा क्वेश्चन एग्जाम्पल नंबर टू, ये था हमारा example number two. Now so guys, that's all in this video. Uh, remaining examples we will do in the next, uh, class, and also we will start our exercise 7.1. So hope you enjoyed this video. अगर आपको वीडियो अच्छी लगी है तो आपको इस वीडियो को लाइक करना है और कमेंट करना है कि आपको ये वीडियो कैसा लगा। Okay, and if you have any doubt you can comment in the comment section. I will take your doubt in the next class. So मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Till then take care, bye bye, thank you.